नमस्कार, मैं हूं नंदिनी, आप देख रहे हैं ThePhuljhari. आमतौर पर लोग पोषण प्राप्त करने के लिए अपने पकवान को स्वादिष्ट बनाने के लिए दो या दो से अधिक खाद्य पदार्थों को मिलाते हैं। हालांकि कुछ खाद्य पदार्थ ऐसे होते हैं जिन्हें अलग से खाना चाहिए, क्योंकि उनके पाचन के लिए आवश्यक समय और स्थिति अलग होती है। खराब भोजन संयोजन से पेट में दर्द, सूजन, थकान, गैस और बेचैनी हो सकती है। यदि आप लंबे समय तक गलत खाद्य संयोजनों का सेवन जारी रखते हैं तो इसके परिणाम स्वरूप चकत्ते, पुरानी पाचन समस्याएं और सांस की दुर्गंध हो सकती है। केवल सही भोजन संयोजन के साथ आप अपना वजन कम करने और दिन भर ऊर्जावान बने रहने के सक्षम होते हैं। आज हम आपको बताएंगे ऐसे खाद्य संयोजनों के बारे में जो आपके स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हैं और आपको इनसे बचना चाहिए। पहला है ठंडी ड्रिंक के साथ लजीज भोजन। कोक के साथ पिज़्ज़ा किसे पसंद नहीं है? ये कॉम्बिनेशन जितना लुभावना लगता है आपकी सेहत के लिए उतना ही अच्छा नहीं है। आपको लजीज भोजन के साथ कोल्ड ड्रिंक पीने से बचना चाहिए, क्योंकि इस संयोजन से अवशोषण से कठिनाई हो सकती है। इसमें बेचैनी और पेट दर्द हो सकता है। दूसरा संयोजन है मूली और भिंडी। कई लोग खाने में सलाद के तौर पर मूली खाना पसंद करते हैं, लेकिन अगर आप भिंडी का सेवन कर रहे हैं तो उसके साथ मूली कभी ना खाएं। मूली और भिंडी के कॉम्बिनेशन से त्वचा के कई तरह के बदलाव होते हैं, जिसकी वजह से चेहरे पर दाग धब्बे आदि अन्य स्किन से संबंधित परेशानियां हो सकती है। तीसरा है दूध और फल। हम अक्सर दूध में फल को डालकर शेक बनाते हैं, कस्टर्ड में भी दूध में फल डालकर खाते हैं, लेकिन दूध के साथ फल नहीं खाना चाहिए। दूध में फल मिलाकर खाने से दूध में मौजूदा कैल्शियम फलों के एंजाइम को सोख लेता है। इससे शरीर को फलों का कोई फायदा नहीं मिल पाता। अगला है दूध में खट्टी चीज़ें मिलाकर खाना। दूध पचने में अधिक समय लेता है और जब आप दूध और नींबू या कोई खट्टे फल इसके साथ सेवन करते हैं तो दूध हमारे शरीर के अंदर जम जाता है। इससे गैस और हीट बर्न जैसी समस्याएं पैदा हो सकती है। आज के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहें और हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।